दोस्तो इन मैडम को डांस करते हुए आप पहली बार देखेंगे तो चलिए आज हम आपको कैमरे में रेकॉर्ड होने वाले कुछ ऐसे ही मज़ेदार वीडियोस दिखाते हैं दोस्तो सबसे पहले इस आदमी और इसके बंदर को देखिए यहां यह शक्स मोबाइल चला रहा था तभी बंदर इसके हाथों पे ठोकता है और जैसे ही यह शक्स अपना कान बंदर के पास लाता है बंदर इसके कान में कुछ फुस फुसाता है अब ये समझना तो बहुत मुश्किल है कि आखिर ये बंदर इस आदमी से क्या कह रहा है लेकिन काफी देर तक ये बंदर इस आदमी के कान में कुछ बोलता है और उसके बाद ये आदमी बंदर के कान में कुछ बोलने लगता है भाई इनकी बाते काफी सीक्रेट है तबी तो ये अंदाजा लगाना कि ये दोनों क्या बात कर रहे हैं बहुत मुश्किल है यहां ये भाई साहब ओफिस में काम कर रहे थे लेकिन जैसे ही ये पीछे के तरफ टिंड होते हैं कुरसी टूब याती है और ये भाईया धडाम से नीचे गिर पड़ते हैं इस वीडियो में ये अंकल जी सैकल से जा रहे थे लेकिन इन्हें सडक पे एक बतक दिग गया और लग गए बतक के साथ छिड़खानी करने में लेकिन इन भाई साहब को उंगली करनी काफी महंगी पड़ गई दोस्तों कहते हैं काम्याब होना इतना भी आसान नहीं होता ऐसे ही कुछ इन जनाब के साथ भी होता है यहां ये भाई साहब काम्याबी के बिल्कुल करीब पहुचके नाकाम हो जाते हैं अपना पुस्पा भाई कहता है कि जुकेगा नहीं साला और ये भाई साहब कहते हैं कि हटेगा नहीं साला और इसी चक्कर में भाई साहब पानी में गिर जाते हैं दोस्तो अब हम आपको दिखाते हैं ये निज रिपोर्टर जो नहर में नहाती हुई महिलाओं का इंट्रिव्यू ले रही थी लेकिन इस बिचारी को खुद भी नहाना पड़ जाता है जरा देखिये ये वीडियो दोस्तो अगली वीडियो मेरी प्रसनल फेवरेट है क्योंकि इस वीडियो में जो कुछ होता है वो आपने पहले कभी नहीं देखा होगा यहां ये दुलहे राजा अपनी बरात लेके जा रहे थे तबी पीछे से एक बच्चा आता है और इनके पैसे वाले माले को खीच के भाग जाता है अब तो दुलहे राजा को बिना माले के ही दुलहन को लेने जाना पड़ेगा दोस्तो पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के बॉलर हसन अली को तो आपने देखा ही होगा ये कई बार ऐसी चीजे करते हैं जिसे देख के हसी आती है जैसा कि इन्होंने इस वीडियो में किया दोस्तो कहते हैं जब किस्मत खराब हो तो उट पे बैठे हुए नाटी इंसान को भी कुता काट लेता है ऐसे ही कुछ इन कैप्टन साहब की भी आज किस्मत खराब थी जैसे ही ये भाई साहब मैच जीतने के बाद कप उठाने आते हैं इन्होंने कप लिया और अपने टीम के तरफ तेजी से बढ़ने लगे लेकिन जैसे ही इन्होंने कप को हवा में फेका कप नीचे गिरा और तूड गया अब इस वीडियो को देखे जिसमें कुछ लोग किर्केट खेल लहे थे और यह मोटे भाई सहब बैटिंग कर रहे थे लेकिन तभी इनके साथ एक कांड हो जाता है जैसे ही बॉलर बॉल डालता है यह भाई सहब बला गुमाते हैं लेकिन यह इतना तेज बला गुमाते हैं कि इनका बैलेंस बिगढ जाता है और महासे गोल घूम कर सीधा स्टंप पे जाकी गिर जाते हैं अरे भाई और कोई इन्हें रनाउट करे या ना करे इन्होंने खुद को ही रनाउट कर लिया ये चिचा अपने दोस्तों के साथ बीच घूमने आये थे और अपने इंस्टाग्राम फालोवर को अपनी तसरीफ दिखाने के लिए ट्राइपोट लगाते हैं और लग जाते हैं अपनी तसरीफ हिलाने में और तभी ट्राइपोट का बैलेंस विगरता है और ट्राइपोट सीधा नदी में गिल जाता है इससे उठाने के लिए जैसे ही ये भाई साहब दौर लगाते हैं खुद भी फिसल जाते हैं अब इन दोनों लववर्ट्स को दिखिए यहां ये दोनों पार्क में बैठे थे तब ही कहीं से चुहिया आती है और इस लड़के के जीन्स के अंदर चली जाती है धीरे धीरे ये चुहिया पॉइंट पे पहुझाती है अब मिलिए इस पापा की परी से जो इस लड़के की बैठ से अपनी बेंच साफ कर लेती है लेकिन उसके बाद जो लड़के ने किया उसे देख कर आपकी हसी नहीं रुकेगी अब जरा एक नजर डालिए इन भाई साहब पे जो ऐसा हैरिस्टैल बनवा रहे हैं जिसे देख के आपके होस उड़ जाएंगे नई भाई मुझे बताओ ऐसा हैरिस्टैल बना के तुम करना क्या चाते हो तुमें लग रहा है कि तुम अच्छे लग रहे हो अरे भाई नमूने लग रहे हो नमूने यहाँ इन महतरमा को कुछ अलग करना था इसलिए ये घोड़े के साथ एक डांस वीडियो बना रही थी लेकिन इनका डांस घोड़े को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया इसलिए तो घोड़े ने देखिये क्या किया वीडियो में दिख रहे भाई सहब कुछ नया करना चाहते थे इसलिए ये पहाडों पे गए और वहाँ खाना बनाने रगे लेकिन तभी पीछे से एक भेड आती है और इनकी रोटी लेके भाग जाती है और जैसे ही ये भेड के पीछे रोटी छिनने जाते हैं तभी ये गधा आता है और ये गधा इनका बाकी बचा हुआ खाना भी खा लेता है अब तो इन भाई सहब के पास केवल दो ही आप्शन है या तो दुबारा खाना बना लो या फिर आज भूके ही सो जाओ यहां ये जनाब आये थे डांस देखने के लिए डांसर का डांस अच्छा लगा तो भाई सहाब ने डांसर को पैसे दे दिये चलो इसमें कोई बड़ी बात नहीं लेकिन तभी आचानक इनकी बीबी आ गई और फिर देखे इनकी क्या हालत होती है यहां कॉलेज में फेरवेल चल लाँ था तभी कुछ बच्चे मैडम से डांस करने के लिए रिक्वेस्ट करते हैं और फिर इन मैडम ने ऐसा डांस किया कि सबकी बोलती बंद हो गई तभी करते हैं